हेलो दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि bjmc course kya hota hai। दोस्तों आप में से बहुत सारे लोग हैं जिन्हें न्यूज़ देखना और सुनना पसंद होता है। दोस्तों अगर आपको भी न्यूज़ देखना और सुनना पसंद है तो आपने एक न्यूज़ रिपोर्टर या फिर आप न्यूज़ एंकर को तो आप जानते ही होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि ये कैसे बनते हैं, इनके लिए क्या-क्या करना होता है, कौन से कोर्स को करना होता है। तो दोस्तों अगर आप भी एक न्यूज़ रिपोर्टर या फिर एक न्यूज़ एंकर बनना चाहते हैं तो उसके लिए कुछ कोर्स करना होता है, जिसमें से एक कोर्स है bjmc course। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको bjmc course के बारे में पूरे डिटेल्स में बताने वाले हैं कि यह कोर्स क्या होता है, इसके लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, इसमें एडमिशन कैसे मिलता है, इस कोर्स की फ़ीस कितनी होती है और यदि आप इस कोर्स को कर लेते हैं तो आपको सैलरी कितनी मिलने वाली है, इन सब के बारे में पूरे डिटेल्स में बताने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों स्वागत है हमारे YouTube channel Career Focus 2.0 में। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि bjmc course kya hota hai। दोस्तों bjmc जिसका फुल फॉर्म होता है bachelor of journalism and mass communication. दोस्तों यह कोर्स पूरे तीन साल का एक प्रोफेशनल डिग्री कोर्स है। तो दोस्तों यदि आप भी एक प्रोफेशनल जर्नलिस्ट यानी कि मीडिया इंडस्ट्री में अपना करियर बनाना चाहते हैं, आप आगे चल के आप एक जर्नलिस्ट बनना चाहते हैं या फिर आप न्यूज़ रिपोर्टर बनना चाहते हैं तो आप इस कोर्स को कर सकते हैं। लेकिन इस कोर्स को करने के लिए आपके पास कुछ योग्यता होनी चाहिए। तो आइए आपको बता देते हैं कि वो कौन-कौन सी योग्यता है जो आपके पास होनी चाहिए। तो दोस्तों अगर आप भी इस कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं तो सबसे पहले आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए। दोस्तों अगर आपने ट्वेल्थ पास कर लिया है तो आप इस कोर्स को कर सकते हैं। दोस्तों इसके बाद आपका ट्वेल्थ में पचास परसेंट मार्क होना चाहिए, तभी आप इस कोर्स में एडमिशन आपको दिया जाता है। इसके बाद आपकी उम्र सत्रह वर्ष से अधिक होनी चाहिए, तभी आप इसमें एडमिशन ले पाएंगे। दोस्तों अगर आपकी उम्र सत्रह वर्ष से कम है तो आप इस कोर्स में एडमिशन नहीं मिलेगा। इसके बाद आइए आपको पूरे डिटेल्स में बताते हैं कि इसमें एडमिशन आपको कैसे मिलता है। तो दोस्तों अगर हम बात करें bjmc course में एडमिशन प्रोसेस की तो सबसे पहले आपको ट्वेल्थ पास करना होता है। दोस्तों ट्वेल्थ में आपका पचास परसेंट मार्क के साथ आप पास होंगे। जैसे ही आप ट्वेल्थ पास कर लेते हैं इसके बाद आपको इसके एंट्रेंस एग्जाम को क्लियर करना होता है। दोस्तों कुछ कॉलेजेस ऐसे भी हैं जहां पे आपका इंटरव्यू भी लिया जाता है। तो दोस्तों आपको इंटरव्यू के लिए भी तैयारी करके वहाँ पे जाना होता है। तो इंटरव्यू को क्वालिफाई करने के बाद आपको इस कोर्स में एडमिशन दे दिया जाता है। दोस्तों एडमिशन मिलने के बाद इसको आपको तीन साल का यह कोर्स होता है, तो तीन साल इसमें आपको पढ़ाई करनी होती है। पढ़ाई करने के बाद आपको bjmc course की डिग्री दे दी जाती है। इसके बाद आप कहीं पे जाके आप न्यूज़ रिपोर्टर या फिर आप मीडिया के फील्ड में यानी कि मीडिया के इंडस्ट्री में आप जाके जॉब कर सकते हैं। तो आइए आपको बता देते हैं कि ये कोर्स को यदि आप करना चाहते हैं तो इसमें फ़ीस कितनी लगेगी। दोस्तों अगर हम बात करें इस कोर्स की फ़ीस की तो इसकी फ़ीस लगभग पचास हज़ार से पाँच लाख आपको प्रति ईयर इस कोर्स की फ़ीस पड़ सकती है। दोस्तों इसकी फ़ीस डिपेंड करती है कि आप किस राज्य या फिर आप किस कॉलेज या फिर यूनिवर्सिटी से इस कोर्स को कर रहे हैं। आइए आपको बता देते हैं, यदि आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हैं तो आपकी स्टार्टिंग सैलरी आपको कितनी मिल सकती है। दोस्तों, अगर हम बात करें इस कोर्स करने के बाद सैलरी की, तो इसकी सैलरी लगभग आपकी पैंतीस से पैंतालीस हज़ार रुपये आपको प्रति मंथ इस कोर्स को करने के बाद आपको स्टार्टिंग में ही दिया जाने लगता है। जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता है, एक जर्नलिस्ट की सैलरी लगभग लाखों रुपए तक हो जाती है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी कि bjmc course kya hota hai। I hope आप समझ गए होंगे कि bjmc course kya hota hai, इसके लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, इसमें फ़ीस कितनी लगती है, उसके बाद आपको सैलरी कितनी मिलती है। दोस्तों, वीडियो से रिलेटेड आपके मन में अगर कोई क्वेश्चन हो तो हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।